अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ yasmin huma khan। आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ अनारसे। ये हम बनाएंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल, बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं क्योंकि ये इतने टेस्टी होते हैं और अंदर से ये इतने ही खस्ता होते हैं। तो दोस्तों, इसके बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो आप यहाँ पर देखें। तो यहाँ पर हमने कच्चा चावल ले लिया है, ये खीर वाला चावल जो कश्मीरी के नाम से आता है, और इसको मैंने तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए सोक कर दिया। अब इसको मैंने पानी से निकाल दिया, इसका पानी बिल्कुल ड्रेन हो जाने तक इसको हल्का सा हमने फरेरा कर लिया। अभी इसको हम ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड हम बिल्कुल इस तरीके से करेंगे जैसे कि हमारी सूजी होती है, हल्का हल्का सा दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल पाउडर की तरह हमको इसको नहीं बनाना है। तो ये एक कप ऊपर तक भरकर है। इसके अलावा हमने यहाँ पे शुगर ले ली है। शुगर हमारे चावल से कम जाती है तो यहाँ पे टू थर्ड कप हमने यहाँ पे शुगर ले ली है। इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। वहीं हमने थ्री टेबल स्पून ऊपर तक भरकर मैदा ले लिया है। ग्राम से ये तकरीबन फिफ्टी ग्राम के आसपास होगा। और यहाँ पे हमने टू पिंच के करीब अमोनिया ले लिया है। ये मार्केट में बहुत आसानी के साथ मिल जाता है और इसको बालूशाही के मसाले के नाम से भी जाना जाता है। दस रुपये का, बीस रुपये का पैकेट मिल जाता है, ये बहुत आसानी से मिल जाता है। इसके अलावा हमें कोट करने के लिए तिल की ज़रूरत होगी, तो यहाँ पर हमने वाइट तिल ले लिए हैं, तकरीबन सौ ग्राम है और कम ही लगेंगे, लेकिन ये मैंने सारे ही साफ़ करके इसके अंदर डाल दिए हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं अनारसे। तीन चार घंटे सोक करने के बाद में चावल आपके बिल्कुल खुश्क होने चाहिए। अब इसको हम मोटा मोटा सा ग्राइंड कर लेंगे। चावल का आटा ग्राइंड करके हमने तैयार कर लिया है। अब आप देखें कि ये आटा ऐसा है जैसे कि हमारी सूजी होती है बारीक वाली, वैसा हमने आटा बनाकर तैयार कर लिया है। इसको मैंने छान लिया है और मोटी चलनी से इसको मैंने छाना है। तो अब ये तैयार है हमारा। अब इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। सबसे पहले हम ऐड करेंगे शुगर और इसके साथ ही हम वन फोर्थ कप से थोड़ा सा ज़्यादा हम पानी ऐड कर देंगे और इसको ऐसी चाशनी बनाकर तैयार करेंगे जैसे कि हमारे रसगुल्लों की होती है, बिल्कुल वैसी ही चाशनी होनी चाहिए। तो जब तक हम इसको पकाएंगे जब तक हमारी चीनी अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो जाती है। शुगर हमारी डिज़ोल्व हो गई है। इसे हम पाँच मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पे पका लेंगे और इसको हमें इस तरीके से पकाना है जैसे कि हमारे रसगुल्लों की चाशनी होती है। चाशनी हमारी पाँच मिनट से पक रही थी बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। अब इसके अंदर हम दो तीन ड्रॉप के करीब डाल देंगे लेमन जूस। हलवाई लोग डालते हैं इसके अंदर लेमन जूस। इसी के अंदर हम तकरीबन दो तीन पिंच के करीब डाल देंगे छोटी इलायची का पाउडर। वैसे तो ये ऑप्शनल है, लेकिन आप डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। अब अब इसके अंदर हम चावल का आटा थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाएंगे और इस तरीके से इसमें चम्मच हिलाते जाएंगे ताकि ये सारा मिक्स हो जाए अच्छी तरीके से और इसमें कोई गुठली वगैरह यानी कि लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए। तो इस तरीके से हम मिक्स करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसे अच्छे से चम्मच चलाते जाएंगे। सारे चावल का आटा हमने इसके अंदर मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम इस तरीके से चम्मच चलाते रहेंगे और तब तक इसको पका लेंगे जब तक कि ये बिल्कुल अच्छी तरीके से डो की फॉर्म में नहीं आ जाता। तो इसमें रेगुलर चम्मच चलाते रहिए। इससे क्या हुआ कि हमारे लम्स फॉर्म नहीं हुए, हमने नीचे उतार कर जब इसको चला लिया। तो इस तरीके से हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे। जब ये बिल्कुल डो की फॉर्म में आ जाएगा तो फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे।
अब इसमें चम्मच चलाना थोड़ा मुश्किल हो गया है, ये देखिए। अब हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसको नीचे उतार लेंगे। पैन हमारा काफ़ी गर्म होता है तो इतना काम ये हमारा वैसे भी कर देगा, क्योंकि पैन हमारा काफ़ी गर्म होता है। इस तरीके से हम इसको निकालते जाएंगे, चम्मच चलाते जाएंगे और पूरा एक ही तरीके से बाहर ले आएंगे इसको। इस तरीके से हमने चम्मच से इस तरीके से चारों तरफ से इसको छुटा लिया है, बिल्कुल साफ़ कर लिया है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इसको स्क्रैप करके हमने निकाल लिया है। अब इसको हम एक डो की फॉर्म में ले आए हैं। अब एक प्लेट लेंगे हम, प्लेट के अंदर हम इसको रख लेंगे और इसी के साथ में हम इसको इसके अंदर मैदा डालना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर ये गरम-गरम में ही मैदा डालिएगा, ज़्यादा ठंडा ना होने पाए। अब इसको हम आटे की तरह गूंद कर तैयार कर लेंगे। थोड़ा जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसके अंदर डालेंगे हम अमोनिया, लेकिन थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद में आपके हाथ बर्दाश्त कर लें, इतना आपको ठंडा करना है। अब आप देख रहे हैं मैं इसको आटे की तरह गूंद रही हूँ। अब इसको हमने आटे की तरह अच्छे से गूंद लिया है, सारा मैदा इसके अंदर जज्ब हो गया है और ये इस तरीके का हो गया है, देखें आप। तो अब इसके अंदर हम डाल लेंगे अमोनिया। इसे डालकर हम थोड़ा सा और मसल लेंगे इसको, ताकि ये अमोनिया हमने जो ऐड किया है ये अच्छी तरीके से चारों तरफ लग जाए, पूरी तरीके से मिल जाना चाहिए, मिक्स हो जाना चाहिए। डो बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब इसके हम तीन पोर्शन तोड़ लेंगे इस तरीके से और इस तरीके से हम इसको गोलाई में बना लेंगे। इसको इस तरीके से हम गोलाई में बना लेंगे और जितनी चाहें आप इसकी, जितनी बड़ी गोलियां चाहें आप बना सकते हैं, छोटी गोलियां बनाना चाहें छोटी बना सकते हैं। इस तरीके से हमने इसको बड़ा कर लिया है। अब हम इस तरीके से इसकी कोई शेप नहीं होनी चाहिए, बस हम इस तरीके से बना बना कर गोलियां डाल देंगे। ये देखें, कोई शेप नहीं होना चाहिए, ये अंदर तक अपने आप ही हो जाएंगी। इस तरीके से हम तिलों के अंदर डालते रहेंगे। तो दो तरीके की हमने अनारसे की गोलियां बनाकर तैयार की हैं। एक तो हमने इस साइज़ में बनाई है गोल और एक हमने ये टिकिया साइज़ में बनाई है। ये बहुत मज़े की लगती हैं, ये आसानी से सिक जाती हैं और ये भी बहुत बढ़िया होती हैं। तो अब ऑयल हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। ऑयल का टेम्परेचर मीडियम हॉट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं होना चाहिए। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अपने अनारसे की गोलियाँ। इसको हम हल्के हल्के से इस तरीके से पलट पलट कर सेक लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर क्रैक पड़ने लगे हैं। ये देखें आप, इसके अंदर हल्के हल्के से क्रैक दिखने लगे हैं। इसका मतलब यह है कि ये आसानी से अंदर तक सीख रही हैं। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दिया है। मीडियम हॉट होने के बाद में हमने ऑयल को, तो ये आराम आराम से सिकेंगी। जब हलवाई बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी गोलियां डालते हैं तो वो आराम आराम से सिकती रहती हैं। वैसे ही वो समोसे भी बनाते हैं कि बहुत सारे डाल देते हैं तो वो आराम आराम से सिकती रहती हैं, मतलब उसका जो ऑयल का टेम्परेचर है बहुत ही मामूली सा रह जाता है। अब इसे हम आहिस्ता यानी स्लो फ्लेम पर सेक रहे हैं और तकरीबन पाँच से सात मिनट लगेंगे इसको अंदर तक सिकने में। लेकिन इसमें हम हल्के हल्के से इस तरीके से चम्मच चलाते रहेंगे। ये देखें इस तरह से।
ताकि ये अंदर तक सिक कर तैयार हों। तो अनारसे की गोलियां हमारी अंदर तक सिकने लगी हैं, बिल्कुल अच्छी तरीके से सिक चुकी हैं क्योंकि ये सात मिनट से सिक रही थी। अब आप देख सकते हैं कि ये जो अनारसे की गोलियां हैं हमारी, इस तरीके से इसके अंदर क्रैक आ गए। इसका मतलब ये है कि ये अंदर तक सिक चुकी हैं, क्योंकि जब ऑयल अंदर तक जाएगा तो ये बहुत अच्छी सिक कर तैयार होंगी और ये क्रिस्पी भी होंगी। अब इसको कलर लाने के लिए मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है ताकि ये अंदर तक ऊपर से भी इसका कलर अच्छा सा आ जाए। तो बस थोड़ी देर हम इसको और रखेंगे, तकरीबन एक मिनट के लिए, उसके बाद में हम इसको बाहर निकाल लेंगे। अब इनका कलर भी ऊपर से अच्छा सा आ गया है। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखें कितनी शानदार बनकर तैयार हुई हैं। थोड़ी देर के बाद में ये बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी हो जाएंगी। अभी तो ये सॉफ्ट होती हैं, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं नज़र आती हैं। ये देखें आप कितनी शानदार बनकर तैयार हुई हैं। आप इसके क्रैक से अंदाज़ा लगाइए। तो सभी अनारसे की गोलियां हमने फ्राई करके बाहर निकाल ली हैं। अब हम इस तरीके से जो हमने गोल बना कर रखी हैं इनको भी हम फ्राई कर लेंगे। जब इसको हम ऑयल में ऐड करेंगे तो इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि तिल आसानी से इस तरीके से ये चिपक जाएँ। जो निकलने होते हैं वो तो निकलेंगे फ्राई होते होते, लेकिन इस तरीके से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और एक्स्ट्रा जो होगा उसको हम इस तरीके से हटा देंगे। बहुत मज़ेदार हमारे अनारसे बनकर तैयार हैं। इसको हमने बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाया है और ये रेसिपी बिल्कुल हलवाई की ही है। तो आप इस रेसिपी से अपने घर में अनारसे बना सकते हैं, बहुत मज़ेदार बनते हैं। जैसे हम मार्केट से लाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनकर तैयार होंगे, बहुत ही ज़्यादा। और आप देख सकते हैं इसकी क्रिस्पीनेस, ये देखें आप इसकी आवाज़ से अंदाज़ा लगाइए कितने शानदार ये बनकर तैयार हुए हैं। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई करें, चाहे गोल बनाएं चाहे तो आप इस तरीके से गोली की तरह बना लीजिए। बच्चे और बड़े दोनों को खुश किया जा सकता है। तो बनाइए अपने घर में और बताइए कि आपकी ये कैसी बनी है। अगर रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।